नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेरेस Garden चैनल पर। तो दोस्तों, जून का महीना चल रहा है और गर्मियाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही हैं और ऐसे में हमारे Garden में अब भी विंटर सीजन के फ्लावर खिल रहे हैं और प्लांट भी अच्छे से चल रहे हैं। ये है गजानिया के फ्लावर, तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया खिल रहे हैं। इनका साइज़ थोड़ा सा छोटा है, लेकिन इस वक्त भी ये प्लांट चल रहे हैं, यही बड़ी बात है क्योंकि धूप बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो रही है। तो दोस्तों, आज हम अपने किचन Garden में जो है भुट्टा को बीज से ग्रो करने वाले हैं। तो फिर अपने किचन Garden में चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि भुट्टा को किस तरह से जो है बीज से ग्रो किया जाता है। तो दोस्तों, ये हैं हमारे भुट्टा के सीड और इनको ग्रो करने के लिए हमें पहले इन्हें कम से कम आठ से दस घंटे पानी में जो है भिगो लेना है, क्योंकि इनके सीड बहुत ही ज़्यादा टाइट होते हैं। तो हम इनको ग्रो करने वाले हैं इस वाटर टैंक में, क्योंकि इसमें स्पेस बहुत ही ज़्यादा है और बहुत अच्छे से ये हमारे जो है भुट्टे के प्लांट ग्रो हो जाएँगे। और दोस्तों, इनको ग्रो करने के लिए हमने इस वाटर टैंक में बिल्कुल सॉइल को जैसे सुखा लिया है तीन चार दिनों के लिए, उसमें गोबर खाद और आ, फन, फंगीसाइड और इसमें जैसे नीम खली वगैरह हमने मिक्स कर दी है। और अब इनको हम ग्रो करते हैं। एक एक सीड को हमें इस तरह से लगाना है, इनको ज़्यादा नीचे नहीं दबाना है, इस तरह से बस हमने ये दबा दिया है। और दूसरा सीड हमें कम से कम सात से आठ इंच की दूरी पर लगाना है, क्योंकि इनके प्लांट है ना काफ़ी बड़े हो जाते हैं और बीच में इतना स्पेस होना चाहिए कि ये प्लांट एक दूसरे में भिड़े ना, और एक दूसरे में जब भिड़ते हैं तो इनकी ग्रोथ है ना अच्छे से नहीं हो पाती है। और ये हमने वाटर टैंक भी इसलिए लिया है क्योंकि इसमें स्पेस बहुत ज़्यादा होता है, इसमें इस तरह के बड़े प्लांट बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं। और दोस्तों, भुट्टे को हमें ना पहली बार ही अपने जो है किचन Garden में ग्रो कर रहे हैं और इससे पहले हमने भुट्टे को कभी भी ग्रो नहीं किया है। इस तरह से एक एक करके हम सभी सीड को लगा देंगे जो है आठ नौ इंच की गैप पर।
दोस्तों, हमने सभी भुट्टे के सीड को लगा दिया है और इनको लगाने से पहले आपको क्या करना है कि सॉइल को बिल्कुल गीला कर लेना है ताकि ऊपर से पानी डालने की ज़रूरत ना पड़े और इतना पानी डाले कि आने वाले दो तीन दिनों तक इसमें पानी डालने की ज़रूरत ना पड़े। क्योंकि क्या होता है कि हम सीड लगाते हैं और फिर ऊपर से पाइप से पानी डालते हैं तो सीड जो है निकल जाते हैं सॉइल के अंदर से और फिर ऊपर पानी के ऊपर तैरने लगते हैं। तो इसलिए हमने सॉइल को पहले ही गीला कर लिया है ताकि ऊपर से इसमें पानी ना डालना पड़े। और अभी तो दो तीन दिन तो इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्लांट जितना बड़ा होता है उसको उतने ही ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो अभी तो हमने सीड लगाए हैं। और दोस्तों आप देखना कि तीन से चार दिन में ही इस तरह से अगर हम सीड लगाते हैं भिगो के तो बहुत ही जल्दी ये तीन से चार दिनों में ही ग्रो हो जाते हैं। और दोस्तों हमारे भुट्टा जो है बरसात के मौसम में आने भी शुरू हो जाएँगे। जैसे अगस्त के महीने में भुट्टे लगने शुरू हो जाएँगे। और दोस्तों, गर्मियाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ पड़ रही हैं, फिर भी हमारे ये आप देखें, गलाडिया के फ्लावर तो कितने ही सुंदर खिल रहे हैं, क्योंकि गलाडिया तो कितनी ही गर्मी हो, ये बहुत ही अच्छे से फ्लावर करते हैं। एक ये कलर है और एक ये कलर है। इसमें जैसे कई कलर का कलर कॉम्बिनेशन है और जो हमारे जितने भी समर सीज़न के प्लांट है, वो बहुत ही बढ़िया से चल रहे हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के पास शेयर भी करें। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।